Hello and welcome back to our YouTube channel once again. My name is Nazneen Shaikh. Last lecture में हमने कंप्लीट किया था हमारा आइस ब्रेकर और BRAINSTORMING आपके पोएम का हमने ऑलरेडी स्टार्ट किया है। 2.1 हमारा कंप्लीट हो चुका है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाकर चेक कर सकते हैं। आज जो है हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारी पोएम 2.2 का ice breaker as well as brainstorming session. इसका भी पोएम हमने कंप्लीट कर दिया है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दिया हमने, आप वहाँ जाकर चेक कर सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं हमारा ICE BREAKERS. Indian weavers. Weavers जैसे मैंने आपको बोला था, वीवर्स और टेलर्स में फ़र्क होता है। वीवर्स वो होते हैं जो कपड़े बनाने का काम करते हैं, टेलर्स जो होते हैं वो कपड़े स्टिच करने का काम करते हैं, सीने का काम करते हैं। तो बेसिकली जो सबसे पहले कपड़ा बनकर आता है वो वीविंग होकर आता है, इसलिए उनको वीवर्स बोला जाता है। Okay, artisans are also called craftsman. Artisans का मतलब होता है स्पेसिफिकली वो लोग जो अपने हाथ से चीज़ों को बनाते हैं, इसलिए उनको आर्टिसंस बोला जाता है। और क्राफ्ट्समैन भी बुलाया जाता है क्योंकि एक कला होती है, एक आर्ट होता है किसी भी चीज़ों को अपने हाथों से बनाना। They are creators of diverse goods and use their hands, यानी कि बहुत अलग अलग तरीके के गुड्स यानी कि मटेरियल चीज़ों को वो लोग बनाते हैं। And they use their hands to create unique functional and decorative items. जो यूनिक यानी सबसे अलग फंक्शनल डेकोरेटिव आइटम्स जो हम लोग देखते हैं वो ये लोग क्या करते हैं, अपने हाथों से बनाते हैं, इसलिए उनको आर्टिसंस या क्राफ्ट्समैन आप बोल सकते हो। यूजिंग ट्रेडिशनल टेक्निक्स, यानी कि ट्रेडिशनल टेक्निक्स का यूज़ करते हुए, जैसे अगर आपने पॉटरी देखा होगा, जो पॉटर्स होते हैं जो पॉट को बनाते हैं अपने हाथों से बनाते हैं, ट्रेडिशनल टेक्निक यूज़ करते हुए वो क्या करते हैं, अपने हाथों से पॉट्स को बनाते हैं, तो वो होते हैं आपके artisans. Now complete the web given below. अब यहाँ पर हमको क्या करना है, हमको कंप्लीट करना है कौन से कौन से ऐसे डिफरेंट टाइप्स ऑफ आर्टिसंस है, जैसे कि गोल्ड स्मिथ हो गया, वीवर हो गया, पॉटर हो गया, ब्लैक स्मिथ हो गया, बास्केट मेकर हो गया, कारपेंटर हो गया, मेजॉन हो गया, स्कल्पचर हो गया। तो बेसिकली ये अलग अलग टाइप्स है आपके आर्टिसंस के जो अपने हाथों से ही अपने सारे क्राफ्ट वर्क को बनाते हैं। Next question is discuss with your partner the seasons और ओकेजन्स when we need, यानी कि अपने पार्टनर से हमको डिस्कशन करना है सीजन्स और ओकेजन में जो हमको चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो कौन से कौन से सीजन्स के दिया है, वुलन क्लोथ्स की ज़रूरत हमको कब पड़ती है, यानी गर्म कपड़ों की ज़रूरत हमको पड़ती है ठंडी के सीज़न में, जो कि आपके विंटर में। कैजुअल क्लोथ्स की हमको ज़रूरत कब पड़ती है, कैजुअल क्लोथ्स जो हम घर में पहनते हैं basically at our own comfort, वो हमारे कैजुअल क्लोथ्स हैं। रिच सिल्क क्लोथ्स यानी कि जो सिल्की क्लोथ्स होते हैं वो हम कब पहनते हैं, किसी तरीके का कोई फंक्शन आ गया, जैसे वेडिंग का फंक्शन है हमारी फैमिली में, कोई फेस्टिवल या त्यौहार आ रहा है, तब हमको ज़रूरत होती है, राइट। नेक्स्ट है हमारा कलरफुल कंफर्टेबल क्लोथ्स, यानी कि थोड़े कंफर्टेबल भी हो लेकिन थोड़े कलरफुल ब्राइट कलर्स भी हो, तो ये सारे कपड़े हमको कब लगते हैं, जब हमको कहीं ट्रैवल करना होता है। बेसिकली सोशलाइजिंग के लिए आपस में हम हम अगर कभी फ्रेंड से मिलने जा रहे हैं तो थोड़े से हम लोग colourful bright colours as well as हम क्या करते हैं, कंफर्टेबल क्लोथ्स पहनते हैं ट्रैवल करने के लिए, सोशलाइजिंग के लिए। तो ये हमारे अलग अलग सीजन्स या ओकेजन्स के लिए अलग अलग तरीके के कपड़े होते हैं जो हम पहनते हैं।
नेक्स्ट है हमारा let's play a game. The teacher will ask the students some questions. Students will understand that there are some exceptions to the general rules. Let's start. तो बेसिकली यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि एक गेम खेलते हैं जहाँ पर टीचर आपको बोलेंगे कि क्या बोलेंगे आपको कि कुछ आपको टर्म्स देंगे जिसके लिए आपको यूज़ करना है, क्या यूज़ करना है आपको कुछ सेंटेंसेस बताएंगे जिसके लिए आपको स्पेसिफिक टर्म्स जो यूज़ होती है वो बताना है। जैसे कपड़े सीने का काम किसका होता है, टेलर का होता है। तो इस तरीके से आपको स्टेटमेंट्स होंगे जिनके आपको आंसर्स देने हैं। One who weaves is a weaver. जो वीव्स करता है, जो निटिंग करता है, जो कपड़ा बनाने का काम करता है उसको क्या बोलते हैं हम, वीवर बोलते हैं। One who plays a game is a sports person. किसी भी तरीके का जो गेम खेलते हैं अगर कोई, जैसे चाहे आपका फुटबॉल हो गया, क्रिकेट मैच हो गया, तो ये जो गेम्स है खेलने वालों को हम क्या बुलाते हैं, स्पोर्ट्स पर्सन बुलाते हैं। One who sings is a singer, one who dance is a dancer, one who teaches is a teacher, one who cooks is a cook और a chef. So that is what we call to people who have their own creativity. Next, we have often seen the pictures of Gandhi ji spinning on his charkha. Discuss the reason behind this. हमने कई बार ऐसे पुराने हमारे हिस्ट्री के टेक्स्ट बुक्स भी उठाकर देख लो तो हमने देखा है गांधी जी का फोटो होगा जहाँ वो चरखा लेकर बैठे हैं तो चरखे को स्पिनिंग कर रहे हैं। हमने एक ऐसे पिक्चर को देखा ही है अपनी लाइफ में, अपने स्कूल में देखा होगा, कॉलेज में देखा होगा, हमने ऐसे एक पिक्चर को देखा है। तो बेसिकली वो हमको क्या बताना चाहता है, ऐसी पिक्चर हमको क्या बताना चाहती है? To give rural people an opportunity to earn their livelihood, यानी कि जो गांव के लोग हैं उनके पास एक अपॉर्चुनिटी होती है, क्या चरखे के यूज़ करते हुए, यानी वो कुछ काम कर सकते हैं, कुछ पैसे कमा सकते हैं ज़िंदगी जीने के लिए। To give the message to wear hand spun clothes, यानी कि वो पिक्चर एक और मैसेज देती है कि कैसे कपड़े पहने जाए जो कि हाथ से सिए हुए कपड़े हो। To convey the message of simple living, यानी कि सिंपल लिविंग एक मैसेज है जो वो हमको कन्वे करना चाहते हैं। To be self reliant, self reliant यानी कि सेल्फ डिपेंडेंट रहना है, किसी और के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहना। यानी कि अगर आपको इनकम चाहिए, अर्न करना है, कमाना है, खाना है, ज़िंदगी गुजारनी है, तो किसी और पे डिपेंडेंट नहीं रहिए, अपना खुद का कुछ काम करिए और उसी के ऊपर आप सेल्फ रिलायंट यानी सेल्फ डिपेंडेंट रहिए। Next question says name some tools used by the weavers. अब ये जो वीवर्स होते हैं कौन से कौन से तरीके के टूल्स यूज करते हैं कपड़े को बनाने में, तो these are the answers: loom, shuttle, spindle, spinning wheel. अगर आप गूगल पर सर्च करके देखो तो आपको एग्जैक्टली पता चल जाएगा कि कपड़े बनाने के लिए कौन से कौन से टूल्स हैं जो काम आते हैं। Similarly name some types of yarns used by the weavers. कौन से कौन से अलग अलग क्वालिटी या मटेरियल्स होते हैं कपड़े के जो कि यूज़ किए जाते हैं। कॉटन के कपड़े होते हैं, लिनन के होते हैं, we have jute, we have silk, right. तो ये अलग अलग कपड़े होते हैं जो यूज़ किए जाते हैं। किस कौन यूज़ करते हैं इनको, वीवर्स, कपड़े बनाने के लिए। ये था हमारा आइस ब्रेकर। अब हम स्टार्ट करेंगे हमारा brainstorming session. Discuss with your partner the following vocations, यानी कि हमको क्या करना है, अपने पार्टनर के साथ, अपने फ्रेंड के साथ में क्या करना है, डिस्कस करना है। ये सारे जो टर्म्स हमको दिए हमको उसके बारे में कुछ लिखना है। Okay, weaving. India has rich heritage of weaving.
Handloom weaving the second most widespread occupation next to agriculture. यानी कि ये सारे जो हमको वर्ड्स दिए गए हैं उसके बारे में हमको कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो लिखनी है। तो इंडिया का जो है रिच हेरिटेज है, यानी कि वीविंग में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है। इसी के साथ साथ हैंडलूम वीविंग जो है वो सबसे सेकेंड मोस्ट ऑक्यूपेशन में आता है after your agriculture. Each region of India has its typical yarn style and fabric, यानी हर एक अलग अलग इंडिया के अलग अलग कोनों में अलग अलग तरीके का यार्न यानी कि कपड़ों का मटीरियल जो है वो बनाया जाता है, अलग स्टाइल होता है, डिज़ाइन होता है, फैब्रिक जो होता है वो अलग होता है। India is tropical, people like to wear cotton. India में ज़्यादातर लोगों को कॉटन पहनना ही पसंद आता है। Silk from different regions of India are prized by women world wide. तो अलग अलग रीजन्स या अलग अलग स्टेट में जो सिल्क मिलता है उसका प्राइस कौन डिसाइड करता है? Womens of India, they decide the price. So that was the explanation to this weaving. Next, tailoring के बारे में भी इसी तरीके से कुछ हमको लिखना है। A tailor can make someone a star with style and fitting. तो बेसिकली टेलर जब हमारे कपड़े सीता है तो वो कपड़ों का जो लुक पूरा आता है, हमारा जो लुक आता है, इट इज़ बिकॉज उस टेलर ने सही तरीके से कपड़े जो है वो सिया है। Can have own machines, stitch clothes according to clients needs. अपनी खुद की मशीन होती है उसके पास में, जिसको हम सिलाई मशीन कहते हैं, लेकिन जो कपड़ा सीता है वो किसके हिसाब से सीता है? अपने क्लाइंट की नीड्स के हिसाब से सीता है। Could be under a designer creating high fashion garments. तो हाई फैशन गारमेंट्स भी वो स्टिच करने का काम करता है। Could be under a fashion house label working at computerised machines. कई बार ऐसा होता है फैशन लेबल्स में काम करते हैं तो कंप्यूटराइज्ड मशीन्स भी यूज़ होती है। अगर कुछ प्रिंट करना हो किसी कपड़े पे, स्पेसिफिक प्रिंट चाहिए तो वो भी टेलर आपको करके देता है। They create the trending fashions world wide. तो ये क्या करते हैं जो टेलर्स होते हैं बेसिकली वर्ल्ड वाइड एक ट्रेंडिंग फैशन, जिनको हम फैशन डिज़ाइनर बोलते हैं, बेसिकली उनका काम भी अल्टीमेटली टेलरिंग का ही होता है, क्योंकि पूरे दुनिया में एक अलग अलग जो है अपनी स्टिचिंग से क्या करते हैं, फैशन को क्रिएट करते हैं, फैशन वर्ल्ड को एक नया आउटलुक देते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा knitting. Knitting is using two needles to weave woollen yarn. यानी कि आपने देखा होगा जो ऊन से हम बुनाई करते हैं उसको निटिंग बोला जाता है। तो दो नीडल्स बोला गया है, तो दो ऐसी नीडल्स होती है पतली सी, जिसको बुनते हुए हम क्या करते हैं, ऊन का कुछ ना कुछ स्वेटर बना लेते हैं या फिर उसका हम उससे रिलेटेड कोई ऐसा मटेरियल या कपड़ा जो है हम अपने घर के लिए बना देते हैं, डेकोरेटिव आइटम्स बना सकते हैं। मैनी वुमेन आर स्किल्ड. अब स्पेसिफिकली ऐसा भी होता है, कई छोटी मोटी क्लासेस भी होती है जहाँ पर औरतें जो है वो उस ऊन से क्या करती है, जाकर कुछ ना कुछ बनाना सीख कर आती है। Women in cold regions do knitting to make warm clothes for the family. जैसे मैंने बोला जो ऊन होता है उससे हम क्या बना सकते हैं, उसे हम स्वेटर बना सकते हैं। तो बेसिकली वुमेन्स जो होती है वो क्या करती है, अपनी फैमिली मेम्बर्स के लिए वार्म क्लोथ्स बनाती है। Knitting is done on machines too. Nowadays ये जो निटिंग का काम है, जो बुनाई का काम है, वो किस पर होता है, मशीन्स पर भी हो सकता है। नेक्स्ट आता है हमारा एम्ब्रॉयडरिंग। एम्ब्रॉयडरिंग यानी कि एम्ब्रॉयडरी करना। Embroidery needs skillful fingers and patience, यानी कि बहुत बारीकी का काम है और बहुत ही पेशेंस वाला काम है। From hankies to wall hangings are Laboriously made with silk threads and tiny needles. और यह छोटी छोटी एकदम बारीक सुई जो होती है उससे क्या होता है, एम्ब्रॉयडरी का काम जो है वो किया जाता है। क्योंकि बहुत ही बारीकी और पेशेंस वाला काम है तो बहुत ही सोच समझ कर इसको करना पड़ता है। चाहे आपका हैंकी हो यानी कि रुमाल हो या फिर वॉल हैंगिंग्स हो, ये सारी चीज़ें जो है वो आपके एम्ब्रॉयडरी का हिस्सा बन सकती है। Many other beautiful things like table cloths, dress collars, sari edges, bed covers and cushion sleeves. तो ये सारी चीज़ें जो मेंशन की गई है ये भी इस, इसके ऊपर भी एम्ब्रॉयडरी का काम जो है वो हो सकता है। Machine embroidery also is done. तो सिर्फ हाथ से ही नहीं बनाया जाता है, अभी के टाइम पे मशीन भी अवेलेबल है जो एम्ब्रॉयडरी का काम जो है वो करती है। Okay, next that we have is discuss the various products made by weavers in the poem. अब ये जो वीवर्स है जिन्होंने इस पोयम में, Indian Weavers ने जो पोयम में अलग अलग कपड़े बनाए हैं, क्या क्या बनाए हैं हमको उसके बारे में जानना है। The weavers make three different products. तो वीवर्स ने क्या बनाया, तीन अलग अलग प्रोडक्ट बनाए हैं, जिसमें सबसे पहला क्या था, at day break they make brightly coloured garments for a new born child. यानी कि सुबह होने के पहले जो डॉन का टाइम होता है, सूरज जो है तो पूरी तरीके से निकला नहीं होता है, हल्का जब राइज हो रहा होता है तभी का टाइम है, उसको बोलते हैं डे ब्रेक। तो उसके निकलने के पहले उन्होंने क्या किया था, एक कपड़ा बनाया था। कौन से कलर का कपड़ा था, वो जो गारमेंट था वो ब्लू कलर का गारमेंट था। कौन सा था वो, ब्लू कलर का गारमेंट था जो उन्होंने क्या किया था, बनाया था। Is like that of a wings of a wild kingfisher. So वहाँ पर जो बर्ड का नाम दिया था हेल्कॉन, तो उसका जो विंग्स होता है, उसके जो पंख होते हैं वो काफ़ी सुंदर ब्लू कलर के होते हैं। तो वही कलर का उन्होंने क्या किया था, एक बेबी के लिए, न्यू बॉर्न बेबी के लिए क्या किया था, रोब जो है वो बनाया था। क्या बनाया था, रोब बनाया था। Next, at dusk the weavers make the wedding veils of a queen. यानी कि जब शाम होते हुए आई तो उन्होंने कौन सा कपड़ा बनाया, एक लड़की की शादी के लिए जो वेल्स होते हैं वो उन्होंने वो बनाया था। The colour is purple and green like a peacock's plumes. Peacock का प्लूम मतलब पीकॉक का जो फेदर होता है उसका जो टेल का हिस्सा होता है तो वो पर्पल और ग्रीन कलर में होता है। तो उसी कलर का उन्होंने एक लड़की के लिए क्या किया था, उसके मैरिज का वेल जो है वो बनाया था। लास्ट में उन्होंने क्या कहा है, in the chill of the moonlight moonlit night, यानी कि जब रात हो चली थी पूरी तरीके से, आधी रात हो गई थी, चांद आ चुका था, तब वो लोग जो है क्या बना रहे थे, एक कपड़ा बना रहे थे। कौन सा कपड़ा बना रहे थे, वो लोग एक कपड़ा बना रहे थे जिसको बोलते हैं funeral shroud for a dead man, यानी कि एक कफन जो है वो तैयार कर रहे थे। The shroud is as white as feather, just as white as a cloud, यानी कि फेदर और क्लाउड का जो कलर होता है वाइट, उस कलर का वो लोग क्या कर रहे थे, डेड मैन का श्राउड बना रहे थे, जो फ्यूनरल में यूज़ होता है, जो किसी की डेड बॉडी के लिए यूज़ होता है, जिसे हम हिंदी में कफन भी कहते हैं, राइट। तो ये सारे प्रोडक्ट्स उन्होंने अलग अलग टाइम पर क्या किया था, वीवर्स ने बनाया था। Next question, the words in the three stanzas of the poem mention different times of a day, complete the table. यानी कि यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, ये जो वर्ड्स यूज़ किए गए हैं स्टैंजा में, तीन स्टैंजा में हमारी पोयम जो है वो है, तो इन तीन स्टैंजा में क्या किया गया है, कुछ वर्ड्स यूज़ किए गए हैं, अलग अलग टाइम दिया गया है, तो हमको क्या बताना है, कंप्लीट द टेबल, यानी कि हमको टेबल जो है वो कंप्लीट करना है। Time of the day, early morning, word और फ्रेज क्या दिया है, ब्रेक ऑफ द डे, यानी कि एकदम सुबह का टाइम, सूरज उगने के थोड़े से पहले का टाइम।
Weavers weave ropes for the newborn child. तो जो टाइम दिया है, जो वर्ड्स और फ्रेजेस यूज़ किए गए हैं, उसमें वीवर्स ने क्या काम किया हमको बताना है। Late in the evening fall of night, यानी कि रात होने से कुछ वक्त पहले जब लेट इवनिंग का टाइम था, weavers weave the wedding veils for a queen. तो उन्होंने क्या किया था, वेडिंग वेल बनाया था। किसका बनाया था? एक लड़की जिसकी शादी होने वाली उसके लिए वेडिंग वेल्स बनाया था। वेल्स हमने पढ़ा था क्या होता है, जब किसी लड़की की शादी हो रही होती है तो एक बहुत ही बड़ा सा वेल जैसा पीकॉक के फेदर जैसा जो होता है वो बनाते हैं। जब वो चलते हैं तो वो फैलते हुए चलता है। नेट का बड़ा सा एक कपड़ा होता है, अगर आपने क्रिश्चियन वेडिंग्स देखा है बेसिकली उसमें वेल्स होता ही है। जब जो ब्राइड होती है और उसके पीछे उसकी जो ब्राइड की जो ग्रुप्स ग्रुप मेंबर्स होते हैं, ब्राइड मेड जिसको बोलते हैं, वो लोग क्या करते हैं, उसका जो लंबा सा वेल है उसको पीछे से पकड़ते हुए चलते हैं, तो वो होता है वेल्स। नाइट को क्या बोला गया है, मूनलाइट चिल। तो यहाँ पर वीवर्स क्या बनाते हैं, shroud for a dead man's funeral, यानी कि एक डेड बॉडी के लिए वो क्या बनाते हैं, कफन बनाने का काम करते हैं। कब? जब एकदम रात हो जाती है तब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the poem reveals three phases of life, fill in the blanks with feelings and colours appropriate to it. यानी कि यहाँ पर क्या हो रहा है, पोएम ने तीन अलग अलग फेज बताए हैं लाइफ के। तो पहला दिया है आपका कलर बताया है, कलर है ब्लू, यूथ और एडल्टहुड, ठीक है, उसके साथ साथ ओल्ड एज और डेथ। तो आपको बताना है कौन सा कलर और कौन सी फीलिंग है वहाँ पर। तो न्यू बॉर्न चाइल्डहुड के लिए ब्लू है, न्यू होप्स एंड एक्सपेक्टेशंस आती है। जब एक न्यू बॉर्न चाइल्ड आता है तो आपकी काफ़ी उम्मीदें होती है, होप्स होती है, एक्सपेक्टेशंस होती है, कलर इज ब्लू. यूथ और एडल्टहुड में पर्पल एंड ग्रीन, तो एक्सपेक्टेशंस होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है, एनर्जी होती है, रोमांस होता है, तो ये इस एडल्टहुड की एज में रहता है। ओल्ड एज और डेथ जहाँ पर वाइट कलर दिया गया है, फ्रेलनेस, पीस एंड विजडम। तो यहाँ पर आपको क्या मिलता है, पीस भी मिलता है, विजडम भी मिलता है। बेसिकली वो कलर जो है उस फीलिंग के साथ रिलेट किया जा रहा है कि क्या एग्जैक्टली उसका मीनिंग है। नेक्स्ट है complete the sentence, the weavers weave in the chill moonlight. तो उसके बाद क्या दिया गया है, a cloth as white as a feather and just as white as a cloud, this is a shroud for a dead man's funeral. Basically हमारे पोएम के लास्ट स्टेंजा में दिया है, तो हमको यहाँ पर क्या करना है, उसको कंप्लीट करना है। Next, pick out two words used to describe the weavers in the last stanza, also state their importance. दो ऐसे वर्ड्स निकालने हैं हमको जो वीवर्स के बारे में बता रहे हैं लास्ट स्टेंजा में, और हमको उसका क्या बताना है, हमको उसका इंपॉर्टेंस बताना है। Solemn and still are two words used in the last stanza to describe the weavers. The words describe the occasion for which the craftsmen are working. Solemn and still यानी कि या क्या बता रहे हैं वर्ड्स हमको, किस ओकेजन के लिए जो वीवर्स है वो काम कर रहे हैं, क्यों कपड़ा बना रहे हैं, वो दिन में बना रहे हैं, मॉर्निंग में बना रहे, इवनिंग में बना रहे, रात में बना रहे, जो कपड़ा बना रहे हैं क्यों बना रहे, किस ओकेजन के लिए बना रहे। एक तो new born new born child के लिए बना रहे हैं, यानी कि किसी का जन्म हुआ है इसके लिए। एक है जब कोई एडल्टहुड में पहुंचा है, शादी कर रहा है उसके लिए, और तीसरा है जो किसी की डेड बॉडी की फ्यूनरल के लिए बनाया जा रहा है।
A shroud is being woven for a funeral. The workers' mood is also serious and unsmiling because of the occasion. तो जब हम किसी डेड बॉडी के लिए कपड़ा बना रहे हैं तो डेफिनेटली हम उस वक्त खुश तो नहीं रहेंगे, तो क्योंकि उनके मुंह जो है वो काफ़ी ज़्यादा क्या है, उदास है और काफ़ी सीरियसली वो लोग एक काम कर रहे हैं, जहाँ पर जब कफन बना रहे हैं तो वो हंस नहीं रहे हैं। तो ये वो दो वर्ड्स है जिसका इंपॉर्टेंस यहाँ पर बताया गया है। Now express your views about the present condition of weavers. तो इंडिया में प्रेजेंट कंडीशन क्या है हमारे व्यूवर्स की, आइए देखते हैं। Weaving has existed for thousands of years in India. It was second only to agriculture. यानी बहुत साल सालों पहले से, हज़ारों सालों पहले से, लेकिन सेकंड है, एग्रीकल्चर के बाद आता है। Hand woven fabrics from various regions are renowned, यानी कि अलग अलग रीजन से हैंड वोवन जो फैब्रिक्स होते हैं वो माने जाते हैं, जाने जाते हैं। Industrialisation then brought problems for them. अब क्या हो गया, अब इंडस्ट्रियलाइजेशन आ गया, इंडस्ट्रीज आ गई है, तो हाथ से बने हुए चीज़ों की जो क्राफ्ट्समैनशिप है वो कहीं ना कहीं ख़त्म हो गई है, उसकी इंपॉर्टेंस जो है वो कम हो गई है। Power looms are faster and manufacture large quantities in short time. Power looms यानी कि अब मशीन्स आ गई है तो लोगों का काम क्या है, कम टाइम में फटाफट फटाफट उनको बनकर मिल जाता है। तो ये जो क्राफ्ट्समैन है, ये जो वीवर्स है, इनकी कंडीशन कहीं नहीं कहीं ना कहीं क्या हो चुकी है, बेसिकली अब वो थोड़ी सी डाउन हो चुकी है। Moreover, the British rulers wanted to sell cloth in their power loom manufactured India and did every possible thing to destroy Indian handloom sector. यानी ब्रिटिश रूलर्स तो जो थे उनको क्या करना था, completely destroy करना था Indian handloom sector को, क्यों, power looms लेकर आकर। Today the craftsmen remain unknown, their craft undervalued and they lead their life in poverty. तो आज इतनी बुरी परिस्थिति में है क्योंकि आज उनको कोई नहीं जानता है हमारे क्राफ्ट्समैन को, उनका क्राफ्ट जो है वो अंडरवैल्यूड है, हाथ से बनाया जाता है, तो हम लोग क्या करते हैं बेसिकली हमेशा इनके साथ बार्गेन करते हैं या इनको कम प्राइस ही ऑफर करते हैं। उसी के साथ साथ they lead a life in poverty, यानी ये लोग बहुत ही गरीबी में जी रहे हैं। Ancient skills are lost by each passing generation. अब क्या हो रहा है, पासिंग जनरेशन यानी कि अब ये स्किल क्योंकि ख़त्म हो चुकी है, आगे की जनरेशन कैरी फॉरवर्ड नहीं करती, तो कहीं ना कहीं हमारी जो पुरानी स्किल्स थी, जो इतने टैलेंटेड लोग थे, क्राफ्ट्समैन थे, आर्टिशंस थे, इनकी सारी स्किल्स अब ख़त्म हो रही है। क्यों? क्योंकि जनरेशन टू जनरेशन ये चीज़ें जो है वो पास ऑन नहीं हो रही है, क्योंकि अब टेक्नोलॉजी आ चुकी है तो लोगों को टेक्नोलॉजी के हिसाब से काम करना है, तो इन स्किल के ऊपर कोई फोकस नहीं कर रहा है। Some of the weavers take bank loans to tide over the crisis. अब बेचारे कुछ वीवर्स ऐसे भी है जो कि बैंक से लोन लेते हैं कि भाई हमारा जो बिजनेस है वो चल जाए। When debts are too much they commit suicide. A very big shame. Why? Because bank loan लेते हैं, जब चुका नहीं पाते बैंक लोन तो अल्टीमेटली उनके पास एक ही ऑप्शन रह जाता है, वो ऑप्शन है सुसाइड कमिट करने का। Master weavers send away their son cities to take up jobs. अब जो मास्टर वीवर्स होते हैं जिन्होंने सीखा है, इस कला को सीखा है, वो लोग अपने बच्चों को यहाँ से बाहर यानी शहर भेज देते हैं पढ़ाई करने के लिए। तो जो शहर जाकर पढ़ाई कर कर आएगा वो ये सारी स्किल्स में क्यों काम करेगा? तो government bodies also we have which khadi and village industries के बारे में यहाँ पर बात कर रहे हैं। Do their best to revive the glory of Indian handloom sector. Indian handloom sector को इम्प्रूव करने के लिए खादी और विलेज इंडस्ट्रीज बनाए गए हैं।
Still weavers lack facilities to market their goods at a reasonable price. बावजूद इसके कि खादी एंड विलेज इंडस्ट्रीज़ है, अभी भी जो वीवर्स है उनको अपना रीजनेबल प्राइस सेट करने नहीं मिल रहा है। क्यों? क्योंकि मशीन्स आ गई हैं, टेक्नोलॉजी आ गई है, तो इनकी स्किल्स जो है वो कहीं ना कहीं लॉस्ट हो चुकी है। Though the government gives subsidies for weavers, most of it is unutilized due to official apathy. यानी कि गवर्नमेंट सब्सिडीज तो देती है लेकिन कहीं ना कहीं वो इन वीवर्स तक पहुंचती है या नहीं पहुंचती है, now that is a big question. That is what the present conditions of weavers are in India. Now next question says, describe in your own words the steps or measures that can be taken to solve problems of the weavers. अब आपने देख लिया कि क्या प्रॉब्लम है जो वीवर्स फेस कर रहे हैं हमारी कंट्री में, तो आप ऐसे क्या मेजर्स लेंगे, ऐसे क्या स्टेप्स लेंगे जिससे कि आप उनकी मदद कर सकते हो। Weavers are very much unorganized, okay. Buyers offer very low prices and if one weaver refuses, they go to another weaver. So the prices are at crores lowest. यानी कि यहाँ पर क्या हो रहा है, वीवर्स इंडस्ट्री जो है ये ये काफ़ी अनऑर्गेनाइज्ड है, तो एक प्राइस जो है उन्होंने सेट करके नहीं रखा हुआ है। तो क्या होता है यहाँ पर कस्टमर आपके पास आया, आपके साथ एक बार्गेनिंग किया, आप नहीं माने, किसी और के पास चला गया, तो अल्टीमेटली उसने अगर उसका ऑफर एक्सेप्ट कर लिया तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो जाता है एक वीवर का। The government allocates for Handloom Promotion Council, but the weavers get nothing. Weavers organization can help the situation. Government तो allocate करती है फंड, लेकिन weavers को नहीं मिलता। तो बेसिकली weavers के लिए जो organization बनी है वो क्या कर सकते हैं, इस situation से बाहर आने के लिए मदद कर सकते हैं। The weavers are forced to sell their products to designers at low rates. अब ये सबसे बड़ी तकलीफ है, वीवर्स जो क्लोथ्स बनाते हैं इनको बेचारों को क्या करना पड़ता है, लो रेट्स में जाकर किसी को बाहर शहर में बेचना पड़ता है। किसको, डिज़ाइनर्स जो होते हैं वो लो रेट्स में खरीदते हैं, लेटेस्ट फैशन ट्रेंड्स बनाते हैं, सब कुछ करते हैं। ये तभी पॉसिबल है जब वीवर्स से लेते हैं कपड़े, लो रेट में खरीदते हैं, उसको बनाकर उसी फैशन इंडस्ट्री में जाकर बेचते हैं करोड़ों रुपए में। लेकिन वीवर्स को जो है वो करोड़ों रुपए का कुछ भी बेनिफिट नहीं मिलता है क्योंकि उनसे लो रेट में परचेज किया गया है। Also the creations are not commercially advertise. अब इनका जो क्रिएशन है, ये जो इतना अच्छा आर्ट है, इतना स्किल है, इतना टैलेंट है, किसी भी तरीके से कमर्शियली इसको क्या नहीं किया जा रहा है, एडवर्टाइज नहीं किया जा रहा है। अगर आप इसको एडवर्टाइज नहीं करोगे तो लोगों के अंदर ये अवेयरनेस आएगी कैसे कि इस तरीके की चीज़ें भी मार्केट में अवेलेबल है at low cost. The handloom industry should be promoted by government, designers and be supported by the public. अब ये जो हैंडलूम इंडस्ट्री है, गवर्नमेंट का भी रोल होता है कि गवर्नमेंट को उसको क्या करना चाहिए। खादी एंड विलेज इंडस्ट्रीज आप लेकर आ गए हो, लेकिन बावजूद इसके जो आप फंड देते हो क्या वो वीवर्स को मिल रहा है, that is a big question. उसके साथ साथ गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, बेसिकली गवर्नमेंट को प्रमोट करना चाहिए किसको, Indian Weavers की जो ये इंडस्ट्री है इसको पूरा प्रमोशन करना चाहिए। Designers and be supported by the public. इसी के साथ साथ जो हमारे डिजाइनर्स है, फैशन डिजाइनर्स जो वीवर्स से कपड़े लेकर जाते हैं, उनको भी प्रमोशन करना चाहिए। इसके साथ साथ हम नॉर्मल सिटीजन्स, हम पब्लिक की भी जिम्मेदारी है कि हम इस वीविंग इंडस्ट्री को क्या करें, प्रमोट करें। Subsidies for buying yarns and dyes should be given to the craftsman.
अब ये जो अलग-अलग कपड़े हम देखते हैं, अलग-अलग कलर्स में देखते हैं, तो ये कलर्स ऐसे तो नहीं आते, उसके लिए उनको डाइस की ज़रूरत पड़ती है, यार्न्स की ज़रूरत पड़ती है। तो ये खरीदने के लिए जो उनका खर्चा होता है उसके लिए भी गवर्नमेंट को सब्सिडी देनी चाहिए। Clean water and proper lighting facilities are needed. अब एक साफ़ पानी की भी ज़रूरत है इनको, क्योंकि इनको वो जो डाई है वो मिक्स करके अपने कपड़े जो है उसको क्या करने होते हैं, वहाँ पर उनको मिक्स करके उसको डाई करना होता है, बेसिकली अलग कलर देना होता है। तो यहाँ पर डाई भी करना होता है उनको यार्न्स को, उसके साथ साथ में क्लीन वाटर और प्रॉपर लाइटिंग फैसिलिटीज़ की भी ज़रूरत है। तो ये सारे मेजर्स हम ले सकते हैं in order to solve the problems of the weavers. I hope we are clear with the question. Measures मतलब समझ में आ गया हम किस तरीके से सिचुएशन से डील जो है वो कर सकते हैं। Moving ahead to the next question. Okay, express your opinions and views from the weavers point of view and complete the following table. यानी हमको किसके हिसाब से ओपिनियन और व्यू देना चाहिए, Indian Weavers को ध्यान में रखते हुए हमको अपना ओपिनियन जो है वो देना चाहिए। क्या पूछा है यहाँ पर, स्टैंजा दिया है, फर्स्ट स्टैंजा, सेकंड और थर्ड। एक्टिविटी क्या दिया है, ropes for a new born. तो व्यूज और ओपिनियंस जो है वो क्या बता रहा है हमको, the weavers feel cheerful because they are enthusiastic to weave the bright blue ropes for the new born. तो जब भी घर में एक न्यू बॉर्न रहता है तो एक होप्स होती है, एक्सपेक्टेशंस होती है और एक खुशी का माहौल होता है। तो इसीलिए जो फर्स्ट स्टैंजा में बोला गया है तो वहाँ पर जो हमारे वीवर्स है बड़ी खुशी खुशी कपड़ा बना रहे हैं। क्यों क्यों बना रहे न्यू वो लोग इतने खुशी खुशी कपड़ा, क्योंकि वो लोग रोप्स बना रहे हैं किसके लिए, एक न्यू बॉर्न के लिए। तो काफ़ी ज़्यादा एंथुजियास्टिक है, सुबह होने के पहले ही वो लोग उठ के अपना काम करना शुरू कर देते हैं। सेकेंड स्टैंजा बोलता है wedding veils for a queen. तो यहाँ पर they are happy. Why they are happy? Because किसी की लाइफ का मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइम होता है when he और she is getting married. तो इसीलिए वो लोग बहुत ही खुशी खुशी क्या कर रहे हैं उसके लिए वेल्स बना रहे हैं उसकी मैरिज का। थर्ड है श्राउड फॉर द फ्यूनरल। तो यहाँ पर सोलम एंड क्वाइट, यानी कि without smiling and in a very serious mode they are making a cloth. वो क्लोथ कौन सा है, जो फ्यूनरल श्राउड के लिए यूज होता है वो क्लोथ है, इसीलिए यहाँ पर वो काफ़ी सीरियस मोड पे and without smiling at the mid of the night they are making a cloth which is a funeral shroud. तो ये है आपका स्टैंजा, उसकी एक्टिविटीज और व्यूअर्स का opinions. Okay, now the next question says pick out the rhyming words from the poem. क्योंकि मैंने कहा कि ये पोएम जो है वो फ्री वर्स नहीं है, it is a completely rhyme scheme वाला पोएम। तो हमको क्या करना है यहाँ पर, फर्स्ट सेकंड और थर्ड स्टैंजा से क्या निकालना है, राइमिंग वर्ड्स निकालना है। तो जैसे हमको दिया है day, gay, wild, child, night, bright, green, queen, still, chill, cloud, shroud. So these are your rhyming words from the poem. Now here you have to give antonyms and synonyms of the following and make sentence. यानी एटोनिम्स का मतलब होता है अपोजिट्स और सिनोनिम्स का मतलब होता है सिमिलर वर्ड्स हमको बताने हैं। तो यहाँ पर हमको क्या दिया गया है, हमको वर्ड दिए गए हैं जैसे कि न्यू, न्यू का अपोजिट क्या होगा, ओल्ड। अब उसके हिसाब से हमको क्या करना है, एक यहाँ पर सेंटेंस फ्रेम करना है। For example, she donated her old clothes to the orphanage.
ठीक है, अब इसका हमको एक सिनोनिम बनाना है। न्यू का मतलब होता है फ्रेश, यानी कि सिमिलर वर्ड है, फ्रेश भी बोल सकते हो। अब उसके बेसिस पे हमको क्या करना है, एक सेंटेंस फ्रेम करना है। तो क्या सेंटेंस फ्रेम किया है हमने, the police detected a few fresh footprints near the scene of crime. So basically आपको एक वर्ड का एटोनिम यानी अपोजिट बनाना है, उसका सिनोनिम भी बताना है और उसके साथ साथ आपको क्या करना है, सेंटेंस फ्रेम करना है। तो यहाँ पर हमने आपके लिए कुछ वर्ड्स जो है उसके एटोनिम्स भी लिखे हैं और सिनोनिम्स भी लिखे हैं और उसी के लिए हमने सेंटेंसेस भी फ्रेम कर दिया है। तो you all can go through the antonym and synonyms of the given words. Okay, so the next question that we have is make a word register for the clothes, attire and dress. तो आपको क्या बनाना है, क्लोथ्स के लिए, कपड़ों के लिए कुछ वर्ड रजिस्टर बनाना है, यानी कि क्या अलग अलग वर्ड्स जो है वो आप क्या कर सकते हो, यूज़ कर सकते हो क्लोथ्स के लिए। बेसिकली हम गेटअप बोलते हैं, गेयर बोलते हैं, गारमेंट्स बोलते हैं, आउटफिट्स बोलते हैं, वार्डरोब्स बोलते हैं, राइट। इसी के साथ साथ रेमंड बोलते हैं, गेयर बोलते हैं। तो बेसिकली ये सब हमारे वर्ड रजिस्टर हैं for the term clothes, attire और dress. Next question is complete the following table. अब हमको यहाँ पर बताना है फिगर ऑफ स्पीच। तो कहाँ कहाँ पर कौन सी कौन सी लाइन में फिगर ऑफ स्पीचेस यूज़ किए गए हैं। So let us see figure of speech. हमारा line third, blue as the wing of halcyon wild, यानी कि एक जो फेदर होता है, एक जो सॉरी जो विंग होता है किसका, एक हेल्कॉन बर्ड है उसका, तो उसके कंपैरिजन में जो उसका फेदर, जो उसका विंग होता है जो ब्लू कलर का होता है, काफ़ी ब्यूटीफुल होता है, तो उसी से रिलेटेड उन्होंने क्या बनाया है, जो वीवर्स है उन्होंने एक रोब बनाया है न्यूबॉर्न चाइल्ड के लिए। तो क्योंकि यहाँ पर एक कंपैरिजन किया गया है with the use of the word as, यानी कि एज यूज किया गया है, as good as, as bad as, तो यहाँ पर कंपैरिजन होता है ना, तो ये कंपैरिजन को हम बोलते हैं simile. Similarly like the plumes of peacock, यहाँ पर है as the wing of halcon wild, as like the plumes of peacock, like use किया गया है यहाँ पर। Similarly white as a feather and white as a cloud, दो बार यहाँ पर एज यूज हुआ है। तो यहाँ पर क्योंकि डायरेक्ट कंपैरिजन दिया हुआ है इसके लिए ये क्या है हमारा सिमिली है। Next, first break of day gay blue, beginning of life, तो ये जो बता रहा है क्या है, ये इमेजरी है। फोर्थ, न्यू बॉर्न चाइल्ड के बारे में बात कर रहा है, अगेन ये इमेजरी है because यहाँ पर न्यू लाइफ के बारे में बात हो रही है। Fall of night, green purple royal marriage and family के बारे में बात हो रही है यहाँ पर। सिमिलरली आपका नाइन्थ में solemn and still, moonlight in the night, chillness of death, gloom and, तो ये सारी जो है वो इमेजरी कॉन्सेप्ट है, इसलिए ये फिगर ऑफ स्पीच है हमारा इमेजरी। नेक्स्ट है हमारा मेटाफर। मेटाफोर में डायरेक्ट कंपैरिजन नहीं होता है, इनडायरेक्ट कंपैरिजन होता है। सिमिलर में हमारा एज, लाइक, एज यूज किया है तो ये डायरेक्ट कंपैरिजन है। इनडायरेक्ट कंपैरिजन जो होता है वो मेटाफर होता है।
Break of day, day is born, a new born child. तो यहाँ पर डे इज बॉर्न, एक दिन का नया जन्म हुआ है जिसकी कंपैरिजन न्यू बॉर्न चाइल्ड से किया गया है, तो which is your first stage of life. Fifth है हमारा fall of night, twilight, the romantic half light, beginning of wedded bliss for second stage of life. तो यहाँ पर हमारी लाइफ की जो सेकेंड स्टेज होती है उससे कंपैरिजन किया गया है, किसको, मैरिज से रिलेटेड जो बोला गया है उसको। Tenth, chill indicating death, moon indicating night and darkness for the last stage of life. तो यहाँ पर ऑल इम्प्लिसिट कंपैरिजन्स दिया गया है, डायरेक्ट नहीं, दे आर इनडायरेक्ट कंपैरिजन्स। तो पहला जो कंपैरिजन आपका दिया गया है वो बर्थ स्टेज का दिया गया है, सेकंड आपके एडल्टहुड का, थर्ड आपकी डेथ के बारे में। Okay, the last figure of speech that we have is alliteration. Alliteration का मतलब होता है रिपीटेशन ऑफ अल्फाबेट्स। अल्फाबेट्स जो बार बार रिपीट होते हैं, तो कौन से कौन से अल्फाबेट्स रिपीट हुए हैं? एक तो वीवर हमारा रिपीट हुआ है, तो डब्ल्यू जो है वो बार बार रिपीट हुआ है। अगर कोई वर्ड रिपीट होता है तो वो होता है रिपीटेशन। अगर कोई अल्फाबेट रिपीट होता है जैसे कि A B X Y Z W, तो यहाँ पर डब्ल्यू रिपीट हो रहा है, इसके लिए क्या है वो हमारा एलिट्रेशन है। Okay, next, moving to the next question. The rhyme scheme in the first stanza is A A B B. Find rhyme schemes in the second and third stanza. यानी कि ए ए बी बी, यानी कि सिमिलर राइमिंग स्कीम अगर जा रही है तो क्या है वो हमारा A A B B. A A B B कब होता है? से फॉर एग्जाम्पल जैसे कि फर्स्ट में अगर डे है तो उसी से रिलेटेड गे है, तो ये ए और ए हो गया। बी और बी कब होगा? जैसे कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर चिल दिया है, यहाँ पर ड्रिल दिया हुआ है, तो ये इमीडिएटली उसके बाद सेकंड वर्ड है जो हमारा राइम स्कीम में आ रहा है। अगर डे यहाँ दिया होता, अगर चिल यहाँ दिया होता, अगर गे यहाँ दिया होता, अगर ड्रिल यहाँ दिया होता, तो ये हमारा A B A B rhyming scheme होता। कौन सा होता हमारा? A B A B rhyming scheme होता। तो क्योंकि हमारे फर्स्ट स्टैंजा में ए ए बी बी दिया हुआ है, हमारे सेकंड और थर्ड स्टैंजा जो है उसमें भी राइमिंग स्कीम जो है वो सेम है, A A B B. Okay, the next is the poet has asked a question at the beginning of every stanza. Explain the effect it creates on the reader. यानी हर एक स्टैंजा में क्या किया उन्होंने क्वेश्चन पूछा है, तो हर एक क्वेश्चन का मीनिंग जो है, जो आंसर यहाँ पर दिया गया है, तो क्या इफेक्ट क्रिएट करता है एज ए रीडर, जब आप उस पोएम को पढ़ते हो आपके ऊपर क्या इफेक्ट क्रिएट करता है। Now each stanza of the poem begins with a question to the weavers, यानी कि स्टैंजा का हर एक फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है, फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट एक सवाल पूछ रहा है। किसको सवाल पूछ रहा है? हमारे Indian Weavers को सवाल पूछ रहा है। In the question the reader knows about the time of day and the colour of cloth, यानी कि यहाँ पर रीडर को किस चीज़ के बारे में मालूम है?
दिन का कौन सा वक्त चल रहा है और कौन सा कलर जो है वो कपड़ा बनाने में यूज़ किया गया है। The reply gives information about the purpose of the new cloth and why that particular color is chosen. तो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि जो रिप्लाई है हमारे व्यूवर्स का, उससे हमको क्या समझ में आता है, क्यों क्या बनाया जा रहा है, कौन सा क्लोथ बनाया जा रहा है, किसके लिए बनाया जा रहा है और क्यों वो स्पेसिफिक कलर चूज़ किया गया है उस क्लोथ को बनाने। जैसे न्यू बॉर्न के लिए ब्लू कलर क्यों यूज़ किया गया है, वेडिंग वेल के लिए ग्रीन कलर, पर्पल कलर क्यों यूज़ किया गया है, डेड बॉडी के लिए, फ्यूनरल के लिए श्राउड वाइट कलर क्यों यूज़ किया गया है। तो हर एक कलर को रिलेट करते हुए क्यों यूज़ हुआ है उसका मीनिंग बताया है। Poem is like a conversation between the poet and the craftsman. समझ में आता है हमको कि पहले क्वेश्चन पूछा जा रहा है फिर आंसर दिया जा रहा है। तो एक कॉन्वर्जेशन चल रहा है किसका, जो पोएट है, जो पोएट है कौन है हमारी पोएट यहाँ पर सरोजिनी नायडू जी है, वो हमारी पोएट है, राइट। और जो Indian Weavers है वो क्या कर रहे हैं, उनकी पोएम का, उनके क्वेश्चंस का आंसर कर रहे हैं। The questions arouse the curiosity of the reader, यानी ये जो क्वेश्चंस है उन्होंने क्यूरियोसिटी बढ़ा, बढ़ा दी है रीडर की, कि हर बार सवाल पूछा जा रहा है, हर बार जवाब दिया जा रहा है, क्या उसका मीनिंग है। The poem conveys the metaphor using time of day and stage of life, यानी कि यहाँ पर कंपैरिजन कर किया जा रहा है किस चीज़ का, कौन सा वक्त चल रहा है दिन का और उस वक्त क्या चीज़ जो है वो बनाई जा रही है। The mood of the weavers matches the time and purpose of their work, यानी कि जिस वक्त वो जो भी कपड़ा बना रहे हैं वीवर्स, उनका मूड जो है उस टाइम से और उस काम से मैच हो रहा है। यानी कि जब वो न्यूबॉर्न के लिए कपड़े बना रहे हैं तो काफ़ी एंथुसियास्टिकली बनाते हैं, जब किसी का वेडिंग वेल बना रहे हैं तो काफ़ी हैप्पी है वो, लेकिन जब किसी के लिए वो श्राउड बना रहे हैं किसी के फ्यूनरल के लिए तो वो लोग अनहैप्पी है, अनस्माइलिंग है और उसके साथ साथ काफ़ी सीरियसली अपना काम जो है वो कंप्लीट कर रहे हैं। तो बेसिकली उनके मूड के साथ साथ टाइम और काम जो है वो मैच हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, write an appreciation of the poem with the help of following points. फिर से हमको पोएम का अप्रिसिएशन लिखना है, जिसमें हमको क्या करना है, पोएम, पोएट और उसका टाइटल जो है वो आपको क्या कन्वे करना चाहता है, पोएम की थीम क्या है, पोएटिक स्टाइल क्या है, उसके साथ साथ उसके फीचर्स, उसके मैसेजेस, मॉरल वैल्यूज़ क्या कन्वे करना चाह रहा है वो हमको बताना है। तो हमने ऑलरेडी आपके लिए पोएम का अप्रिसिएशन जो लिखा है, you all can go through the appreciation of the poem. Okay, now the next question that we have is compose four lines on importance of clothes. तो बेसिकली हमको क्या करना है, यहाँ पर लिखना है इंपॉर्टेंस ऑफ क्लोथ्स के ऊपर चार लाइनें हमको लिखनी है, बताने की कपड़ों की क्यों ज़रूरत है, क्या इंपॉर्टेंस है, क्या महत्व रखता है हमारी लाइफ में। Basically clothes we notice at the first instance, यानी पहले नज़र में अगर हम किसी को देखते हैं तो उसके कपड़ों की तरफ भी देखते हैं, राइट, ये हमारी आदत होती है। Such as they gain much in importance. Clothes unclean, shabby and sloppy make self and others equally unhappy, यानी कि अगर किसी के कपड़े थोड़े से हमको अनक्लीन दिखे, अनटाइडी दिखे तो हमारी उनकी जो इमेज होती है हमारी नज़रों में थोड़ी सी ऐसी मतलब शैबी कपड़े हैं, शैबी क्लोथिंग स्टाइल है, तो थोड़ा सा उनको देखकर हमको वियर्ड लगता है, right. Make self and others equally unhappy, यानी अगर हमने भी कई बार अगर हमने भी कोई कपड़ा कुछ सही से नहीं पहना है, कहीं पर दाग लग गया, वही कपड़े अगर हम पहनकर चले गए, हम भी अनकंफर्टेबल हो जाते हैं ना, क्योंकि किसी की नज़र पड़ेगी तो सीधा उस कपड़ों के दाग के ऊपर पड़ेगी। तो make self and others unhappy, यानी वो तो मुझे देखकर अजीब सा फील करेगा ही कि इसका कोई ढंग नहीं कपड़े पहन कर आने का, कैसे भी कपड़े पहन कर आ गए हैं सामने हमारे। इसी इसी तरीके से हमको भी क्या लगेगा, अरे यार क्या इमेज ड्रॉ होगी मेरी अगर मैं ऐसे कपड़ों पर दाग लगा हुआ पहनकर किसी के सामने चले जाऊँ तो, राइट। तो बेसिकली ये होता है making self and others unhappy. Okay, now write an appeal to use handloom products in our daily life. एक अपील लिखनी है हमको जिसमें हमको क्या बताना है कि डेली लाइफ में हमको हैंडलूम जो है वो यूज़ करना है। तो एन अपील लिखा है, थ्रेड्स लिखा है। Handloom research and development society is proud to present to you the wonderful creations of threads for the first time. तो बेसिकली यहाँ पर क्या बताया जा रहा है आपको, जैसे एक एडवर्टाइजमेंट क्रिएट होता है उस तरीके से एडवर्टाइजमेंट क्रिएट करना है, जो हमने ऑलरेडी आपके लिए एक अपील जो है वो लिख रखी है कि क्यों आपको हैंडलूम प्रोडक्ट्स जो है वो यूज़ करने चाहिए। Okay, so this is how basically you have to write an appeal कि हैंडलूम प्रोडक्ट्स जो है हमारे डेली लाइफ में हमको क्यों करना चाहिए, ठीक है। और ये हमने फॉर्मेट बना दिया है, आप देख सकते हो। अब नेक्स्ट आपको एक काम करना है जो कि है visit a handloom factory near your locality and write a report of it, weavers of dream. So basically आपको कंसिडर करना है, एग्जाम में मानकर चलना है क्या कि हम एक फैक्ट्री विजिट किए थे और अब अब हम फैक्ट्री विजिट करने के बाद क्या करेंगे, उसके ऊपर रिपोर्ट बनाएंगे कि वहाँ पर हमारा एक्सपीरियंस जो है वो कैसा रहा है। सो, रिपोर्ट में आप लिखेंगे सबसे पहले मुंबई, बिकॉज आप यहाँ पर हो तो आपको मुंबई के बारे में ही लिखना है, या फिर आप जिस किसी भी सिटी या स्टेट को बिलोंग करते हो आपके उसके बारे में लिखना है। Weavers of dreams by team A S Y J C commerce, Mumbai twenty fifth February. तो एक जब रिपोर्ट लिखते हैं तो हमको वहाँ का लोकेशन पता होना चाहिए, लोकेशन लिखना ज़रूरी होता है, उसके साथ साथ डेट एंड डे भी लिखना ज़रूरी होता है। Now the S Y J C students of S K Naik Junior College went on an educational tour to Moinabad village to see the handloom factory. यानी कि अब आपको शुरुआत करनी है लिखने की रिपोर्ट की, जहाँ पर आप मेंशन करें कि आप किसी हैंडलूम फैक्ट्री में गए थे, वहाँ पर आपने आपके सारे स्टूडेंट्स मतलब S Y J C एक कॉलेज के स्टूडेंट्स है पर्टिकुलर S Y J C, जो कि पूरी टीम वहाँ पर विजिट करने गई थी। यहाँ पर आपने क्या क्या देखा आपको बताना है। Students viewed the different processes involved in the weaving of a sari. Report writing basically जैसे एक हम न्यूज़ देते हैं ना, हमको न्यूज़ न्यूज़ आर्टिकल हमने पढ़ा होगा ना न्यूज़पेपर में किस तरीके से रिपोर्ट लिखी होती है किसी इंसिडेंट की, तो सेम चीज़ आपको क्या करनी है यहाँ पर रिपोर्ट लिखनी है। अगर आप चाहो तो आप एक बार इसके साथ पूरा गो थ्रू कर लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से हम एक रिपोर्ट जो है वो लिखते हैं। तो this is how we write reports. Okay. Now the next question is, a handicraft exhibition is being organized in your college. You are given the task to compare the inaugural function. Write a script for comparing. So basically यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, आपके कॉलेज में क्या होने जा रहा है, एक एग्जीबिशन होने जा रहा है हैंडीक्राफ्ट का, हैंडमेड मटेरियल्स का क्या होगा, एक एग्जीबिशन होने वाला है। तो यहाँ पर आपको एज अ स्पीकर बुलाया गया है, जहाँ पर आपको क्या करना है, इनॉग्रल स्पीच देना है। तो आपको अपना इंट्रोडक्शन देना है, आपको जितने भी गेस्ट आए हैं उनको वेलकम करना है। इनॉग्रल सेरेमनी होती है जहाँ पर आप जो प्रिंसिपल्स होते हैं अलॉन्ग विद दी डिग्निटरीज आते हैं, दिया जो है, लैम्प जो है उसको लाइट करते हैं, तो उसके साथ उसके बाद में फिर एक प्रेयर सॉन्ग होता है, उसके बाद वेलकम प्रोग्राम होता है। वेलकम प्रोग्राम में जिसको और कुछ ज़्यादा बोलना है या उससे रिलेटेड जो काम है वो सब चल रहा है, वो एक्टिविटीज़ परफॉर्म हो रही है, और लास्ट में कंक्लूडिंग रिमार्क्स जो होते हैं आपको थैंक यू बोलना है सबको। तो बेसिकली ये एक पूरे स्पीच का जो फॉर्मेट होता है जो हमने यहाँ पर मेंशन किया है। You all can go through this once again, I just show it to you all. Basically एक स्पीच होती है यहाँ पर, इंट्रोडक्शन आपने सबका कर दिया, उसके बाद में आपने एक वेलकम स्पीच दे दी। वेलकम स्पीच के साथ साथ इनॉग्रल सेरेमनी जो होती है, लैम्प लाइटिंग की वो हो गई, प्रेयर सॉन्ग हो, सॉन्ग हो गया, वेलकम प्रोग्राम हो गया, जो रिमार्क्स आपको कंक्लूडिंग लिखने हैं, आपने जो एक्टिविटी है वो परफॉर्म हो गई है basically now. So that is how the entire inaugural has to be. Okay, so with this we have completed our icebreakers, we have completed our brainstorming session for poem 2.2, which is about Indian weavers, written by a very famous poet who was also a social activist, Sarojini Naidu. She was the first female president of Indian National Congress. So with this we have done, we have completed our 2.2 poem जो आपके डिमांड थी। आई होप हमने वो ऑलमोस्ट 2.1, 2.2 कवर करके रख दिया है। Definitely we are going to come up with more of our lectures. Till then we would request you to kindly like, share and comment. अगर आपको अच्छा लगा है प्लीज़ अपने दोस्त की भी मदद कीजिए। अगर उसे नहीं समझ में आता है लेक्चर्स अपने कॉलेज के लेक्चर्स में, तो डेफिनेटली आप हमारा लेक्चर उनके साथ में शेयर कर सकते हैं। जब भी आप शेयर करें तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना। हम शेयर तो करते हैं लेकिन हम लाइक करना भूल जाते हैं। Please do like, share and comment and stay tuned to our YouTube lectures. Thank you very much.